दोस्तों मेरा नाम नीलेश है, मैं आज की इस वीडियो में आपको एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन की जानकारी देने जा रहा हूं। साथ में दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको इसमें अपने अकाउंट बनाना है कैसे बनाएंगे, यानी कि अगर आप इसमें अपने आप को रजिस्टर करना चाहते हैं ताकि आप मोबाइल रिचार्ज कर पाएँ या फिर किसी को पैसे भेजना, पैसे कैसे भेज पाएंगे, इन सभी प्रोसेस को अपनाने के लिए सबसे पहले आपको इसमें अपना वैलेट अकाउंट या फिर परमानेंट अकाउंट बनाना होता है। तो दोस्तों यही प्रोसेस आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे अपने आप को इस एप्लीकेशन के अंदर रजिस्टर कर सकते हैं, अकाउंट बना सकते हैं और साथ में अपने बैंक अकाउंट्स को, जैसे कि किसी भी बैंक में है आपके अकाउंट, उसको भी आप एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन में रजिस्टर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए आपके लिए यहाँ पर तीन चीज़ें होना ज़रूरी है। पहली चीज़ की जो आवश्यकता है वो ये है कि आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जिसमें रिचार्ज होना चाहिए, यानी कि उसमें एक रुपये या फिर दो रुपये बैलेंस होना चाहिए, उसकी इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स चालू होनी चाहिए। उसके अलावा दोस्तों आपके पास एक आईडी प्रूफ होनी चाहिए, जैसे कि Aadhaar card, voter ID card, driving licence, इसी तरह से कई सारे प्रूफ्स आपको मिल जाएंगे। तो कोई भी एक वैलिड प्रूफ आपके पास होना चाहिए। अगर आप अपने बैंक अकाउंट को एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन में रजिस्टर्ड करना चाहते हैं, यानी कि ऐड करना चाहते हैं, तो आपके पास दोस्तों वो नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए जिससे आप अभी अपने आप को रजिस्टर करेंगे एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन में। तो दोस्तों चलिए वीडियो को आगे बढ़ाएं और आपको दिखाएंगे एकदम सिंपल ईजी तरीके से कि आप भी कैसे बड़ी आसानी से इसमें अकाउंट बना सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो आपको फॉलो करना है दोस्तों वो स्टेप ये है कि आपको यहाँ से प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। यहाँ पर देखिए हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर सर्च करना होगा एयरटेल थैंक्स. यहाँ पर दोस्तों देखिए एयरटेल थैंक्स हम लिखेंगे, ये एप्लीकेशन हमारे सामने आ जाएगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना होगा। दोस्तों यहाँ पर ऑलरेडी मैं इंस्टॉल कर रखा हूँ, इसलिए मुझे ओपन का ऑप्शन मिल रहा है, तो हम ओपन में क्लिक कर लेंगे। हम जैसे ही ओपन में क्लिक करते हैं दोस्तों हमारे सामने ऐसा पेज ओपन हो जाता है। दोस्तों हमें यहाँ पर नीचे कंटिन्यू में फिर क्लिक करने की ज़रूरत होती है। हम कंटिन्यू में यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक नंबर डालना होगा, आप भी यहाँ पर एक नंबर अपना एंटर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से कि मैं अपना मोबाइल नंबर डाल लिया हूँ। अब दोस्तों हमें यहाँ पर रिक्वेस्ट ओटीपी में क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर रिक्वेस्ट ओटीपी है, हम यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों हमारे नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को हमें यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए हम जैसा ही ओटीपी डाल देते हैं, इसके बाद दोस्तों हमारे सामने ऐसा पेज ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर हमारा मोबाइल नंबर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपका एयरटेल कंपनी का ही सिम है तो आपके बैलेंस की इंक्वायरी, कब तक आपके नंबर की वैलिडिटी है, वो डिटेल यहाँ पर शो होती है। दोस्तों देखिए आपको अपना इसमें रजिस्टर्ड करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पर आप गेट वैलेट में क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर बैंक का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। दोनों में से किसी में भी आप क्लिक कर दीजिएगा। फिर दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मैं डाल देता हूँ, यहाँ पर मेरे आधार कार्ड में जैसे उमेश लिखा है, यहाँ पर दोस्तों जो नाम है वो यहाँ पर एंटर कर देते हैं, लास्ट नेम भी डालना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना होता है।
इसके बाद दोस्तों आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट आ जाती है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पिन कोड दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों कई दफ़ा होता क्या है, ये पिन कोड नहीं आता है जो आपका एरिया का पिन कोड होता है, यानी कि अगर आप किसी को डाक से भेजते हैं पोस्टल कोड यहाँ पर आपको डालना है, ये आप डाल दीजिएगा। अगर आपको ये पता नहीं है तो आपके आधार कार्ड में आप देखेंगे जहाँ पर एड्रेस रहता है उसमें सबसे लास्ट में लिखा हुआ होता है, उसी को आप यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिलेक्ट आईडी प्रूफ में क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि आधार कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, वोटर आईडी का मिलेगा। तो आप यहाँ पर किसी भी डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए हम आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट नंबर के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट नंबर में क्लिक करके डॉक्यूमेंट नंबर डालेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, कई लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि डॉक्यूमेंट नंबर क्या है। तो दोस्तों जैसे कि अगर आपने आधार कार्ड लगाया है तो आपके आधार कार्ड में एक नंबर होता है जो बारह अंकों का होता है, वही आपका डॉक्यूमेंट नंबर है। तो आप यहाँ पर आधार नंबर को डालेंगे, जिसे डॉक्यूमेंट नंबर भी बोला जाता है। अगर आप पैन कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो आप pan number डालेंगे यहाँ पर। दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए हम आधार कार्ड को सिलेक्ट करके आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें आधार नंबर डालने की जरूरत होगी, तो हम आधार नंबर एंटर करेंगे। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर देखिए एक टिक बॉक्स मिल रहा था, हमें यहाँ पर टिक करना होगा। हम टिक करेंगे, फिर दोस्तों हमें लास्ट में कंटिन्यू में क्लिक करना होगा। हम कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों हमें अपना चार अंकों का पासवर्ड बनाने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हम एम पिन बना लेंगे। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए हम बाईस ग्यारह बना लेते हैं। इसी को आपको कंफर्म करना होगा दोबारा से। यहाँ पर आप दो बार डाल दीजिएगा। इसके बाद आपको डन में क्लिक कर देना है। हम डन में क्लिक करेंगे दोस्तों, फिर आपके मोबाइल नंबर में पुनः से एक OTP भेजा जाएगा। उस OTP को आपको यहाँ पर एंटर करने की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों हमारे मोबाइल नंबर में जो OTP आया है उस नंबर को डाल देंगे, OTP को डाल देंगे, फिर लोडिंग का ऑप्शन आपके सामने दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए आपके सामने आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि आपने इसमें अपने आप को रजिस्टर सक्सेसफुली कर लिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक्सप्लोर में क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाता है। आपके वैलेट में कितना बैलेंस वो यहाँ पर शो होता है। दोस्तों अगर आपको प्रोफाइल देखना है, प्रोफाइल के लिए आपको व्यू प्रोफाइल में क्लिक करना होगा। यहाँ पर दोस्तों देखिए आपकी यूपीआई भी बन जाती है, यानी कि आप इसमें अपने बैंकों को ऐड कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड में क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको पुनः से यहाँ पर सेंड एसएमएस में क्लिक करना होता है। दोस्तों आपका मोबाइल नंबर जो है बैंक में रजिस्टर्ड होगा, यानी कि किसी भी बैंक में रजिस्टर्ड होना चाहिए जिसको आप यहाँ पर लिंक करना चाहते हैं, और वो सिम दोस्तों आपके इसी फ़ोन में लगी होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए हमारा एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन रेडी हो चुका है चलाने के लिए। दोस्तों इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने आप को इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मोबाइल रिचार्ज करना है वो भी आप यहाँ से रिचार्ज में क्लिक करके बड़ी आसानी से मोबाइल रिचार्ज ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से आप मोबाइल रिचार्ज कर पाएंगे। दोस्तों इस तरह से मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी जानकारी समझ में आ गई होगी कि आप कैसे अपने आप को एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन में रजिस्टर्ड कर सकते हैं, यानी कि अकाउंट कैसे ओपन करना है आप समझ गए होंगे। तो दोस्तों उम्मीद कर रहे हैं आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में comment करके बताइएगा मेरा वीडियो आपको कैसा लगा है। दोस्तों चलिए वीडियो को करेंगे समाप्त, मिलेंगे फिर आपसे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।